Friend, welcome back to my YouTube channel Gyan tech series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने Android फ़ोन से किसी को message सेंड करते हैं, जैसे message सेंड करते हैं तो यहाँ पर no send tap to try again ये प्रॉब्लम आती है और message सेंड नहीं हो पा रहा है। तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है, कैसे फिक्स करना है, आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ। बस आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा देखें, तभी आप अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, फिक्स कर पाएंगे। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, अभी तक आपने चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स पर जाएंगे और जाने के बाद थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ऐप्स में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आपका अपना message ऐप। यहाँ पर देख सकते हैं कि ये रहा मेरा message ऐप, इसमें क्लिक करूँगा और मेन चीज़ जो ध्यान देनी है आपको, परमिशन में क्लिक करके एस एम एस और फ़ोन और सभी परमिशन को यहाँ से अलाउ करना है। बैक होके वापस आएंगे, थोड़ा सा नीचे जाएंगे, स्टोरेज में क्लिक करेंगे और क्लियर कैचे कर देना है। इसके करने से आपके फ़ोन में जितने भी एरर होता है, ये टेम्परेरी फाइल होती है, वो क्लियर हो जाती हैं। फिर आपको इंस्टॉल अननोन ऐप में क्लिक करके यहाँ से इसको अलाउ करना है। इसके बाद अपने फ़ोन को रिस्टार्ट करेंगे और किसी भी पर्सन को message सेंड करेंगे तो आपकी जो ये प्रॉब्लम आ रही थी वो फिक्स हो जाएगी, सॉल्व हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लें, जिससे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले मिलेगा। तो फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching, take care.